हमीरपुर जिला के समराला गाँव के मुनीश ने वर्ष 2007 में खेती को व्यवसाय के रूप में अपनाया था और अपने खेतों में फसल की पैदावार के लिए आज तक कीटनाशकों का ही उपयोग करते आए हैं। लेकिन अब जब से हिमाचल सरकार ने जीरो बजट खेती को बढ़ावा दिया है, तब से मुनीश ने अपने खेतों व फसलों को कीटनाशकों से दूर करने का मन बनाया है। कृषि विभाग से संपर्क करने के बाद उन्होंने जीरो बजट खेती का प्रशिक्षण पालमपुर से प्राप्त किया और पिछले दो सालों से जीरो बजट खेती कर रहे हैं और उसके अच्छे परिणाम भी उन्हें मिल रहे हैं। मुनीश ने बताया कि जीरो बजट खेती के लिए पालमपुर कृषि यूनिवर्सिटी में एक सप्ताह का प्रशिक्षण लेने के बाद उन्होंने अपने गाँव में आकर खेती शुरू की। उन्होंने बताया कि गेहूँ, चना, मटर, मूली, शलगम की फसलें एक साथ लगाई हुई हैं। उन्होंने बताया कि इस खेती के लिए लागत लगभग शून्य ही है।
अ, सर इससे पहले मैंने 2007-8 से जो है खेती करना शुरू की जिसके द्वारा हम केमिकल फर्टिलाइज़र पेस्टिसाइड सभी तरह की दवाइयों को यूज करते थे। तो धीरे धीरे हमारी पहले तो प्रोडक्शन ठीक रही लेकिन उसके बाद जैसे जैसे समय बीतता गया प्रोडक्शन जो है वो कम होती चली गई। तो फिर मतलब जो खर्चा जो था वो खेती का बढ़ने लगा और आमदन जो है वो कम होने लगी। तो एक विकल्प ढूंढ रहे थे हम कि हमें कोई ऐसी खेती चाहिए जिसके द्वारा जो है मतलब किसान जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सके और सेहत के लिए भी वो लाभदायक हो। तो इसके, इस खेती से पहले हमने जो है एक साल पहले मैंने ऑर्गेनिक फार्मिंग शुरू की, उसका भी बहुत बढ़िया रिजल्ट रहा। लेकिन फ़र्क ये पड़ा कि उसमें जो प्रोडक्ट थे वो काफ़ी कॉस्टली थे और किसानों के लिए वो खेती महँगी थी। और ये जो ज़ीरो वेस्ट प्रोग्राम जो आया उसको हमने तुरंत अडॉप्ट किया और इसका मतलब किसानों के लिए जो लागत है वो बिल्कुल शून्य के बराबर है।
कहाँ कहाँ आपने शुरू किया और क्या क्या जो जीरो बजट से आप क्या क्या तैयार कर रहे हैं इसे?
इस वक्त हमने मेरा जो है मतलब तीन एकड़ भूमि में जो है मतलब ज़ीरो वेस्ट का शुरू कर दिया मैंने एक ही दम से। तो गेहूँ का मेरा चला हुआ है इस वक्त पंद्रह कनाल में, डेढ़ एकड़ में जो है गेहूँ का काम है। और बाकी जो मेरा सब्जियाँ हैं, मटर है, पालक, धनिया, मेथी, सौंफ, मूली, शलगम, लहसुन वगैरह है, फिर आलू लगा रहे हैं हम, ये सारा चला हुआ है हमारा अभी। तो अभी हमने गेहूँ जो है बीज दी है, तो इसको हमने दो ढाई दो तीन तीन स्प्रे जो है इसके जीवामृत के दे भी दिए है, घन जीवामृत भी डाला हुआ है इसमें। और भी मतलब मटर वगैरह जो है वो भी इसका चला हुआ है।
उन्होंने बताया कि सरकार के प्रशिक्षण के बाद खेती में देसी खाद, गाय के गोबर और मलमूत्र का प्रयोग खेती के लिए किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि खेतीबाड़ी में अब खादों का वे प्रयोग नहीं कर रहे हैं, जिससे पैसे भी बच रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहले कीटनाशकों के लिए लगभग साल में 25 से तीस हजार रुपया खर्चते थे, जो अब बंद हो चुका है और फसल भी अच्छी आ रही है और साथ ही वे पौष्टिक भी है।
सर, मैंने ये हिमाचल प्रदेश कृषि विभाग के द्वारा हमें जो है पालमपुर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एक हफ्ते का ट्रेनिंग प्रोग्राम दिया गया, जो कि इस खेती को राज्यपाल महोदय जी ने बड़े ज़ोर शोर से लागू किया हुआ है। तो वहाँ पे हमने प्रशिक्षण लिया और उसके तुरंत बाद ही हमने इस खेती को जो है स्टार्ट कर दिया है। तो इस खेती के द्वारा हम गेहूँ गेहूँ के बीच में चना, मटर, मूली, शलगम इत्यादि सभी फसलें ले रहे हैं। तो इस खेती से हमें मतलब जो भी कॉस्ट होगी वो शून्य के बराबर होगी। इस खेती का सबसे बड़ा यही फ़ायदा है किसानों के लिए और इससे किसानों की आमदन जो है वो दुगनी से चौगनी होने के पूरे के पूरे आसार हैं। सबसे पहले हमने घन जीवामृत, इसके लिए जो है देसी गाय का बहुत बड़ा योगदान है इस खेती के लिए। तो अभी तो हमारे पास देसी गाय है नहीं, फिर भी हमारे गांव में एक देसी गाय है, वहाँ से हम गोबर गोमूत्र वगैरह लाते हैं और उसके द्वारा हमने घन जीवामृत, बीजामृत, जीवामृत इस तरह के सारे प्रोडक्ट जो हैं खुद तैयार कर रहे हैं हम और उनको खेतों में डाल रहे हैं, उसके द्वारा जो है हम खेती कर रहे हैं। ये इस खेती के द्वारा पहले जो था मतलब आमदन जो थी कम थी, अब इसके थोड़ा सा रेट अभी तो पहले के बराबर ही रेट है, लेकिन मतलब धीरे धीरे लोग जो है मतलब इसकी तरफ जो है जाना शुरू हो गए हैं। तो थोड़ा सा फ़र्क जो है मेरे को लग रहा है कि अभी पूरे हमारे प्रोडक्ट निकले नहीं, जो भी निकले हैं मतलब बीमारियां बहुत कम हुई है, तो जैसे खर्चा भी कम हुआ, जैसे हमारे फर्टिलाइज़र थे तो वो हमने वापस कर दिए, अब वो मतलब बेच दिए और वो एक खर्चा वो बच गया हमारा, गोबर का खर्चा बच गया, जो वर्मिंग कंपोस्ट हम डालते थे अब वो नहीं डाल रहे हैं तो वो खर्चा भी हमारा बच गया है। और केमिकल दवाइयाँ जो हैं उनका खर्चा भी टोटली कम से कम मेरे हिसाब से तो बीस पच्चीस हज़ार रुपये का हमारा जो है मतलब जो दवाइयाँ, गोबर, पेस्टिसाइड जो भी है वो उससे हमारा बच रहा है।
क्या संदेश देना चाहेंगे आप लोगों को इस बारे में?
मैं इस बारे में यही कहना चाहूँगा कि इस खेती को जितनी जल्दी हो सके फार्मर जो है अडॉप्ट करे, चाहे वो छोटे हैं बड़े हैं, शुद्ध खाना खाएंगे इसके द्वारा, शुद्ध आहार मिलेगा। इसमें कोई बीमारियां आपको पता ही है कि इस समय जो है पेस्टिसाइड के द्वारा, वीड साइड है चाहे कुछ भी है, उसके द्वारा बीमारियां जो है टोटल बीमारियां जो है इसी खान पान से ही हैं, तो ये सारी बीमारियां इससे हो रही है। हमारे हमारे पास जो भी प्रोडक्ट इस वक्त हैं वो नेचुरल हैं, तो हम यही लोगों को, फार्मर्स को यही कहना चाहेंगे कि जल्द से जल्द इस टेक्निक जो है को अडॉप्ट करें।
वहीं मुनीश को देखकर अन्य किसान भी जीरो बजट खेती की ओर बढ़ावा दे रहे हैं। चौकी कनकरी में जीरो बजट खेती कर रहे किसान अनिल ने बताया कि जीरो बजट खेती के लिए मुनीश ने उन्हें प्रेरित किया और पिछले कुछ माह से उन्होंने इसे अपनाया है। उन्होंने बताया कि इस खेती से फसल अच्छी हो रही है, साथ ही पौष्टिक होने के कारण लोग भी खरीदने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं।
जो खेती मैंने सितंबर महीने से शुरू की। हमारे यहाँ समराला गाँव से फार्मर हैं मनीष कुमार जी, उन्होंने मुझे इस बारे में बताया और उन्हीं की देख रेख में जो है मैं ये काम कर रहा हूँ। सितंबर महीने से शुरू किया था, लहसुन लगाया है, सौंफ लगाई है, मतलब इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है।
आप बताएँगे कितना एरिया इसमें कवर किया जा रहा है और क्या क्या चीज़ें डाल रहे हैं इसमें आप?
इस सर इस वक्त छः कनाल से शुरू किया है मैंने और इसमें जीवामृत, बीजामृत, घनामृत वो मिला के डाल रहे हैं। बाकी देसी गाय का साधन नहीं है, कहीं और से देसी गाय का जो है गोबर और गुंतर ला रहे हैं, उससे जीवामृत वगैरह घनामृत बना रहे हैं, उससे ये सिस्टम कर रहे हैं हम।
सरकार या विभाग से भी है कोई जीरो बजट खेती के लिए सहयोग?
विभाग से अभी कोई सहयोग नहीं है सर।
क्या संदेश देना चाहेंगे बाकी किसानों को?
बाकी किसानों को सर यही संदेश देना चाहता हूँ कि सभी इस खेती को करें, इससे बहुत अच्छा सिस्टम है और जहर जो हम स्प्रे करते हैं वगैरह करते हैं उससे बहुत अच्छा सिस्टम है।
इससे पहले क्या काम धंधा था आपका?
इससे पहले सर छोटा सा सर्विस स्टेशन है मेरा, उससे पहले मैं जॉब करता था कंपनी में, वो छोड़ दिया, अब खेती की तरफ ध्यान कर रहे हैं।